आज हम जानेंगे वर्तमान में विचरण कर रहे 20 तीर्थंकरों के बारे में। वर्तमान काल में महाविदेह क्षेत्र में 20 तीर्थंकर विचर रहे हैं। महाविदेह क्षेत्र में हमेशा तीर्थंकर विचरते रहते हैं और चौथे आरे जैसी रचना होती है। महाविदेह में ज़्यादा से ज़्यादा उत्कृष्ट 160 तीर्थंकर विहरमान होते हैं। उस समय भरत और एरावत क्षेत्र में भी तीर्थंकर विहरमान रहते हैं। तो 5 भरत क्षेत्र, 5 एरावत क्षेत्र और 5 महाविदेह के 160, ऐसे कुल मिला के 170 तीर्थंकर उत्कृष्टतः विराजमान रहते हैं। जब भरत और एरावत में एक भी तीर्थंकर नहीं होते हैं तब भी कम से कम 20 तीर्थंकर महाविदेह क्षेत्र में तो होते ही होते हैं। ऐसे अनंत तीर्थंकर भूतकाल में हो गए हैं, वर्तमान काल में विराज रहे हैं और अनंत तीर्थंकर भविष्य काल में भी होते रहेंगे। महाविदेह के 20 तीर्थंकरों का जन्म एक साथ भरत क्षेत्र के 17वें तीर्थंकर श्री कुंतुनाथ स्वामी के निर्वाण के बाद एक ही समय में हुआ था। 20वें तीर्थंकर श्री मुनि सुव्रत स्वामी के निर्वाण के बाद 20 तीर्थंकरों ने एक ही समय में दीक्षा स्वीकार की। 20 ही तीर्थंकर एक महीने तक छद्मस्थ अवस्था में रहकर केवल ज्ञानी हुए और भरत क्षेत्र में आने वाली चौबीसी के सातवें तीर्थंकर उदयनाथ जी के मोक्ष जाने के बाद महाविदेह के बीसों तीर्थंकर एक साथ मोक्ष जाएंगे। इन बीसों ही तीर्थंकरों का आयुष्य 84 लाख वर्ष पूर्व का है, जिसमें 83 लाख पूर्व वे गृहस्थ अवस्था में रहते हैं और 1 लाख पूर्व संयम पालकर मोक्ष जाते हैं। तो ये थी संक्षिप्त जानकारी महाविदेह के 20 तीर्थंकरों की। आज का प्रश्न है कि सीमंधर स्वामी को हम किस पाठ से वंदना करते हैं, कमेंट में बताएं। वीडियो पसंद आया तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करें।